हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आपका बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे Android 11 और 12 डाटा परमिशंस के बारे में, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स को जो Android 11 और 12 डिवाइस होता है उसमें डाटा परमिशंस को लेकर के बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों एक project फाइल है मेरे पास sketchware प्रो का, जिसके अंदर बहुत ही आसान तरीके से बताया गया है दोस्तों आप किस तरीके से जो है डाटा परमिशंस को आप सेट कर सकते हैं Android 11 और Android 12 में, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो custom blocks का इस्तेमाल किया गया है वो भी आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम क्रेडिट दे देते हैं, आप जो है इन्हें सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, फुल सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों ये project फाइल के लिए, ठीक है। Android 11 और Android 12 डाटा परमिशंस, ठीक है दोस्तों। आप इसका पर क्लिक करेंगे तो ये इंटेंट की मदद से मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर ऑन क्लिक ये आपको जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं परमिशन पाथ जो है यहाँ पर बनाया गया है दोस्तों। और custom blocks को भी वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो है दोस्तों आप स्टोरेज का एंड्रॉयड डाटा का दोस्तों आप जो है परमिशन सेट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों, बहुत आसान तरीके से Android 11 और 12 का। और दोस्तों मैं आपको custom blocks भी दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं <clears throat> ये कुछ custom blocks है मेरा। तो ये जो है दोस्तों Android 11 और 12 का ये custom blocks है दोस्तों, अपडेट अपडेट ब्लॉक है, ठीक है। तो ये जो custom blocks है दोस्तों, अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कंप्लीट ब्लॉक्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, बहुत सारे हैं दोस्तों। अगर आप ये custom blocks को डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए दोस्तों। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए, आपको ये custom blocks मिल जाएगा। आपको जो है दोस्तों डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। एक जेसन फाइल है, आपको डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं, क्योंकि यहां पर आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा। वो आप कैसे करेंगे दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं, क्योंकि बहुत सारे नया नया यूजर्स को पता नहीं होता है दोस्तों। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं ये वाला sketchware प्रो वर्जन का इस्तेमाल कर रहा हूँ दोस्तों। आपको यहाँ पर जो डेवलपर टूल है इसका पर क्लिक कर देना है, उसके बाद ब्लॉक मैनेजर का ऊपर क्लिक कर देना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक प्लस का आइकन दिखने के लिए मिलेगा, इसका पर क्लिक करके दोस्तों आप यहाँ पर जो है Android 11 या फिर Android 12 इस तरीके से लिख के आप कुछ भी लिख सकते हैं जो भी आप नाम देना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कलर देख के दोस्तों कलर सेलेक्ट कर दीजिए, ठीक है।
ठीक है, उसके बाद इस तरीके से आप नाम देना है, कलर सेलेक्ट करना है, उसके बाद सेव कर देना दोस्तों। तो यहाँ पर स्क्रॉल कीजिए, नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए तो आपको इस तरह का आपके पास एक फोल्डर आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्लॉक जो है जीरो लिखा गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 51 ब्लॉक्स, Android 11 और 12 जो डाटा है दोस्तों उसका 51 ब्लॉक्स है। इसका पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर हमारा कोई भी ब्लॉक्स नहीं है, लेकिन आप इसका पर क्लिक कीजिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर टोटल 51 कस्टम ब्लॉक्स दिया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इंपोर्ट करना है, जो भी फोल्डर, जो भी फाइल, जेसन फाइल आपने डाउनलोड किया है उसका पर यहाँ पर इंपोर्ट का पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का फोल्डर निकल के आएगा। आ, ये देखिए दोस्तों Android 11 ब्लॉक्स, तो इसका पर क्लिक कीजिए। उसके बाद नीचे आपको सिलेक्ट का बटन ऑप्शन मिलेगा, सिलेक्ट कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पूरा का सभी को लेना है, आप यहाँ से एक बाई एक सिलेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये कुछ एरर आ गया था, तो सिलेक्ट करने का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप यहाँ पर ऑल का ऊपर सिलेक्ट कर दीजिए, तो ये जो ऑल है दोस्तों ये इंपोर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने इंपोर्ट कर लिया है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको इंपोर्ट कर लेना है। उसके बाद sketchware प्रो को एग्जिट कर देना है, उसके बाद रीओपन करना है, ये आ जाता है। तो फिलहाल दोस्तों इसको जो है मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये हमारा किसी काम का नहीं है, ऑल परमानेंट, क्योंकि ये मेरे पास जो है पहले से ही यहाँ पर है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों बाकी जो है हम जो है इसको रन करते हैं और मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो है लाइब्रेरी यहाँ पर दोस्तों दिया गया है, ठीक है। तो ये जो project फाइल है दोस्तों मैं आपको रन करके इंस्टॉल करके दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। और ये जो है दोस्तों ये Android 11 और 12 में सक्सेसफुली ये काम करता है दोस्तों, मैंने खुद ट्राई करके देखा है, ये सक्सेसफुली काम करता है। और ये जो ब्लॉक है, जो कस्टम ब्लॉक्स मैंने आपको शेयर किया है, ये अपडेट कस्टम ब्लॉक्स है दोस्तों, आप जरूर डाउनलोड कीजिए। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए दोस्तों, आपको ये project फाइल अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जो कस्टम ब्लॉक्स मैंने आपको दिखाया, अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो सारा जानकारी आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। और डाउनलोड कीजिए, चेक कीजिए दोस्तों। ये देखिए हम इसको ओपन करते हैं, विदाउट एरर हमारा जो project फाइल है सक्सेसफुली बिल्ड हो गया है दोस्तों। यहाँ पर गेट एक्सेस, तो हम सॉरी हाँ इसका पर क्लिक करते हैं दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं डाटा जो है, फोल्डर जो है हमारा जो है यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यूज this folder, इसका पर क्लिक कीजिए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अलाउ कर दीजिए दोस्तों। तो ये जो है आपका जो है परमिशन गारंटेड। तो आप जो है इस तरीके से दोस्तों आप जो है परमिशन सेट कर सकते हैं दोस्तों आसान तरीके से। ये जो project फाइल में बताया गया है आप चेक कीजिए।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है SUBSCRIBE कीजिए। जो भी क्वेश्चन है आपका, जो भी सवाल है तो जरूर comment कीजिए। और दोस्तों इस वीडियो को अपना दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।